दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम आज की बात के साथ मैं Urmilesh. Congress नेता Rahul Gandhi की पदयात्रा को लेकर निस्संदेह पूरे देश में एक उत्साह है, खासकर Congress के लोगों में, Congress के समर्थकों में और ऐसे लोगों में भी जो भारतीय जनता पार्टी की मौजूदा सरकार से खिन्न हैं, नाराज हैं और उसे आगे बदलना चाहते हैं। पदयात्रा का जो मुख्य मकसद बताया गया है वो है भारत को जोड़ना, नफरत को खत्म करना। लेकिन कई बार हम देखते हैं कि Congress पार्टी की तरफ से, Congress के नेताओं की तरफ से बार-बार Congress को बहुत मजबूत करने, पहले जैसी बड़ी ताकतवर पार्टी के रूप में बनाने का जो लक्ष्य है वह भी उभर कर इस पदयात्रा के दौरान सामने आता है। और दूसरी तरफ जो विपक्षी दल हैं, जो भारतीय जनता पार्टी की ठीक वैसे ही मुखालफत करते हैं, उसी तरह से विरोध करते हैं, प्रतिपक्ष पेश करते हैं, जैसे Congress पार्टी पेश करने की कोशिश करती है या करती है। अब डिग्री का फर्क कौन किसमें कितना है ये तो कहा नहीं जा सकता, लेकिन वे भी अपने को प्रतिपक्ष के दल मानते हैं। तो उनके प्रति Congress पार्टी ने, Congress के नेताओं ने इस पदयात्रा के दौरान जिस तरह का एक दृष्टिकोण या नजरिया जाहिर किया है, दिखाया है, उससे पदयात्रा के क्रम में भारतीय जनता पार्टी के विरुद्ध एक बड़ा राष्ट्रीय विकल्प के उभरने का जो चांस है, जो मौका या अवसर है, वो थोड़ा सा धूमिल होता नजर आ रहा है। अब उदाहरण के तौर पे दोस्तों, आज ये बात मैं इसलिए कर रहा हूं कि Congress पार्टी की तरफ से कहा गया कि विपक्षी नेताओं को भी पदयात्रा में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया गया है, खासकर उत्तर प्रदेश में। 3 जनवरी से पदयात्रा विश्राम के कुछ दिन के बाद उत्तर प्रदेश में प्रवेश कर रही है। उत्तर प्रदेश 80 लोकसभा सीटों को देने वाला प्रदेश है, बहुत बड़ा प्रदेश है देश का, दुनिया के कई देशों से ज्यादा न केवल आबादी है, भूगोल भी बहुत बड़ा है। उत्तर प्रदेश के सिर्फ 3 जिलों में पदयात्रा जाएगी और 3 दिन ही रहेगी।
लेकिन Congress के नेता चाहते थे कि इस दौरान पार्टी के जो बड़े नेता हैं, वो दिल्ली में भी चाहते थे कि जब वो दिल्ली में Rahul Gandhi मूव कर रहे थे, तब भी चाहते थे कि ये ज़्यादा से ज़्यादा विपक्षी नेता शामिल हों। लेकिन विपक्ष के बहुत कम नेता शामिल हुए हैं अब तक। अगर देखा जाए तो जब तमिलनाडु से पदयात्रा शुरू हुई थी तो MK stalin साहब, चीफ मिनिस्टर, वो स्वयं शामिल हुए थे। कनिमोझी स्वयं दिल्ली में शामिल हुई थी। महाराष्ट्र में भी कई नेता शामिल हुए थे। लेकिन जो महाराष्ट्र में अलायंस के बड़े नेता हैं, Congress, एनसीपी और शिवसेना के जो टॉप लीडर्स हैं, वो लोग नहीं हुए थे। जो दूसरी कतार के नेता हैं वो शामिल हुए थे। लेकिन हम उत्तर प्रदेश में देखते हैं कि उत्तर प्रदेश में जब मैं आपसे बात कर रहा हूं दोस्तों, तो Akhilesh yadav समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष, पूर्व मुख्यमंत्री, वो रिलक्टेंट हैं। बल्कि ये भी उनकी पार्टी की तरफ से कहा गया है कि उनके इस पदयात्रा में Rahul Gandhi के साथ शामिल होने का अभी तक कोई फैसला नहीं है और संभवतः वो शामिल नहीं होंगे। ठीक इसी तरह से बहुजन समाज पार्टी की जो नेता हैं मायावती, उनकी तरफ से भी लगभग ऐसा ही एक, एक संकेत आया है। जयंत चौधरी ने भी साफ कर दिया है कि वो पदयात्रा में शामिल नहीं होने जा रहे हैं। तो ये तीन बड़े नेता उत्तर प्रदेश के विपक्ष के हैं और तीनों ने अभी तक पदयात्रा में शामिल होने के बारे में कोई फैसला नहीं किया है, जबकि 3 जनवरी को पदयात्रा उत्तर प्रदेश में दाखिल हो जाएगी। मैं नहीं जानता कि आगे अन्य विपक्षी नेताओं का, आ, क्या होगा और वो क्या फैसला करेंगे। वाकई कोई लिखित या औपचारिक आमंत्रण उनको गया है या केवल फ़ोन पर या इस तरह से मीडिया के जरिए कहा गया है, ये भी बिल्कुल ठीक-ठीक पता नहीं है। लेकिन जो प्रमुख सवाल उभरता है कि पदयात्रा के दौरान Congress के टॉप लीडर्स ने, स्वयं Rahul Gandhi ने विपक्ष के बारे में, उन पार्टियों के बारे में जिनको आमतौर पे रीजनल या क्षेत्रीय दलों के तौर पे भी संबोधित किया जाता है, उनके बारे में जो टिप्पणियां की, उनसे मुझे लगता है कि जो विपक्षी दल हैं वो काफ़ी, भले ही वो कहें कुछ ना, क्योंकि वो मानते हैं कि ये पदयात्रा एक पॉजिटिव डेवलपमेंट है, एक बहुत स्वागत योग्य एक कदम है, इसमें कोई दो राय नहीं। जो असहमत लोग हैं वे भी मानते हैं कि ये एक अच्छी पहल है Rahul Gandhi की। इससे स्वयं Rahul Gandhi की, की जो शख्सियत है, उनका जो व्यक्तित्व है, वह भी उभर कर सामने आया है और वो एक ताकतवर नेता के तौर पे, एक बुद्धिमान, एक समझदार नेता के तौर पे उभरे हैं, इसमें भी कोई दो राय नहीं है।
लेकिन विपक्षी दलों के बारे में जो एक निगेटिव नजरिया या उनके बारे में एक निगेटिव जो टिप्पणियाँ उन्होंने की हैं, उससे ऐसा लगता है कि विपक्षी दलों का एक बड़ा हिस्सा आहत है। और इसीलिए पदयात्रा में कश्मीर के कुछ नेताओं को अगर छोड़ दिया जाए, महबूबा मुफ्ती, उमर अब्दुल्ला, फारूक अब्दुल्ला साहब, तो इन लोगों के अलावा कोई अभी तक शिरकत करने के बारे में हाल के दिनों में कोई उत्साह नहीं दिखा रहा है। जैसे उन्होंने एक दिन कहा पदयात्रा के दौरान कि क्षेत्रीय दलों के पास राष्ट्रीय विजन नहीं है, यह Rahul Gandhi का कोट है। और साथ में यह भी कहा कि यह विजन सिर्फ Congress के पास है। अब ये जो दावेदारी है राष्ट्रीय दल अक्सर किया करते हैं, भारतीय जनता पार्टी भी कहती है कि उसी के पास विजन है जो नेशनल आ, आ, नेशन बिल्डिंग का, और दूसरी तरफ Congress अब कह रही है कि सिर्फ विजन तो उसी के पास है। पहले Congress पार्टी कहा करती थी कि किसी के पास विजन नहीं है, सिर्फ Congress के पास विजन है। लेकिन आज के दौर में जो गठबंधनों का दौर है, ये अलग बात है कि गठबंधनों के इस दौर में BJP Narendra Modi जी की अगुवाई में एक प्रचंड बहुमत लेकर बड़ी पार्टी के रूप में उभरी है, लेकिन अगर देखा जाए तो ये गठबंधनों का दौर है और कई जगह BJP को स्वयं गठबंधन का सहारा लेना पड़ता है राज्यों में। तो आज की तारीख में आप देखिए, महाराष्ट्र का ही उदाहरण सामने है, अनेक जगहों का मैं बता सकता हूं। तो उसमें यह कहना कि विजन सिर्फ Congress पार्टी के पास है नेशन बिल्डिंग का, देश को संभालने का, देश को चलाने का, मुझे लगता है कि यह विपक्ष की एकता में बाधक है। और दूसरी बात कि जयराम रमेश साहब ने, जयराम रमेश जो पार्टी के बहुत बड़े नेता के रूप में उभरे हैं हाल के दिनों में, और जयराम रमेश न केवल Congress के टॉप स्पोक्स पर्सन हैं बल्कि वो मीडिया डिपार्टमेंट के चेयरमैन हैं। पदयात्रा में उनकी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है। Rahul Gandhi के वो सबसे निकटस्थ सलाहकार के तौर पे माने जा रहे हैं। जयराम रमेश ने अभी एक website या यूट्यूब चैनल को इंटरव्यू दिया और उसमें उन्होंने कहा कि 2024 से पहले विपक्षी एकता मुश्किल है। तो विपक्षी एकता अगर 2024 से पहले मुश्किल है तो ये जो वाक्य Congress के टॉप लीडर का है, यह तो विपक्ष के दायरे में, विपक्ष के पूरे हलके में ये एक तरह की मायूसी लाने वाला है, एक उदासी लाने वाला है, निराशा लाने वाला है। क्या समझते हैं Congress के नेता कि क्या विपक्षी एकता के बगैर Narendra Modi जी की BJP को, उनकी ताकतवर BJP को, RSS की BJP को हराना, शिकस्त देना क्या संभव है? क्या ये यकीनी तौर पे कह सकते हैं Congress पार्टी के नेता कि वो अकेले अपने दम पर भारतीय जनता पार्टी को शिकस्त दे सकते हैं 2024 में? तो अगर विपक्ष के पर्सपेक्टिव से, अगर विपक्षी राजनीति के नजरिए से देखा जाए तो यह कहना कि 2024 से पहले विपक्षी एकता मुश्किल नजर आ रही है, मुश्किल होगी, मुझे लगता है कि यह बयान 2022 के आखिर में देने का औचित्य ही क्या है। अभी पूरा 2023 बचा पड़ा है, 2024 का पूर्वार्ध भी बचा पड़ा है, अभी डेढ़ साल है, उसमें बहुत कुछ हो सकता है। गंगा जमुना में न जाने कितना पानी बहेगा। लेकिन जयराम रमेश पहले ही ये कह रहे हैं कि विपक्षी एकता मुश्किल है, तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं Congress पार्टी में जो उसकी एक आदत भी रही है, एक पॉलिटिकल एरोगेंस है रीजनल पार्टी के अगर कॉन्टेक्स्ट में हम देखें। ये मैं मानता हूं कि रीजनल पार्टीज बहुत हैं ऐसी जिनके पास बहुत संकीर्ण नजरिया कई जगह है, एक संकीर्णता उनमें नजर आती है, लेकिन ये कहना कि उनके पास कोई नेशनल पर्सपेक्टिव ही नहीं है, ये असलियत नहीं है। जिस तरह वो अपने प्रदेशों में अगर बेहतर गवर्नेंस पेश करते हैं, उसी तरह की गवर्नेंस वो पूरे नेशनल लेवल पर पेश कर सकते हैं। हमने देखा है कि बहुत सारे रीजनल पार्टीज के लीडर कैबिनेट में रहते हुए सेंट्रल गवर्नमेंट में, अलायंस की गवर्नमेंट में उन्होंने बेहतरीन परफॉर्म किया। अनेक ऐसे लोग हैं जिन्होंने बेहतरीन परफॉर्म किया। मनरेगा जब आई थी यूपीए रिजीम में, तो ग्रामीण विकास मंत्रालय जो है, जहां तक मुझे याद आ रहा है, आरजेडी के रघुवंश प्रसाद सिंह के पास था, और रघुवंश प्रसाद सिंह को माना गया कि मनरेगा के इंप्लीमेंटेशन, यहां तक कि कंसेप्चुअलाइजेशन में भी उनकी बहुत अहम भूमिका थी। हालांकि क्रेडिट Congress को मिली और कुछ अन्य एनजीओ सेक्टर के लोग थे उनको मिली, लेकिन स्वयं जब रघुवंश प्रसाद सिंह से हमारी बातचीत इस मामले में होती थी तो उन्होंने बताया था कि कैसे वो एक कलेक्टिव डिस्कशन के बीच पूरी की पूरी परियोजना का खाका उभरा था और उसमें बहुत अहम भूमिका निभाई थी स्वयं रघुवंश प्रसाद सिंह ने। और भी बहुत सारे नेताओं का मैं नाम ले सकता हूं, डीएमके के, लेफ्ट पार्टीज के नेता आप यूनाइटेड फ्रंट के ज़माने में ले लीजिए, राष्ट्रीय मोर्चा के के दौरान ले लीजिए, यूपीए वन के गठन में भी जिस तरह लेफ्ट पार्टीज ने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, हालांकि नेशनल पार्टीज के तौर पे उनको माना जाता है और वो रही हैं, लेकिन क्या ये संभव था कि यूनाइट यूपीए नाम का जो एक संयुक्त मोर्चा बना या अलायंस बना, अलायंस कहिए उसको, क्या वो लेफ्ट पार्टीज की भूमिका के बगैर संभव होता?
सच पूछिए तो उस समय लेफ्ट पार्टीज का जो ब्लॉक था वो बहुत स्ट्रांग था, 59 सीटें उनके पास थीं और यही वो कारण था कि लेफ्ट पार्टीज के नेता, खासकर हरकिशन सिंह सुरजीत, सीपीआईएम के तत्कालीन जनरल सेक्रेटरी, उन दिनों सीमेंटिंग फोर्स, I mean सबको जोड़ने वाली ताकत के रूप में उभरे थे और एक मोर्चेबंदी हुई थी, शानदार मोर्चेबंदी, जिसने अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार जब थी और उन्हीं के कार्यकाल में चुनाव हुआ था तो उन्होंने एनडीए को गिरा दिया, शिकस्त दिया और यूपीए इस तरह ताकत बनकर उभरा और यूपीए की सत्ता आई जो 10 साल चली। ये अलग बात है कि यूपीए वन और यूपीए टू में काफ़ी फ़र्क था और यूपीए टू के जो गवर्नेंस का मॉडल था जो कमज़ोर था और जिसमें बहुत सारी कमियां और गलतियां उभर कर सामने आई, उसका भरपूर फायदा भारतीय जनता पार्टी ने उठाया और Narendra Modi जी की अगुवाई में फिर 2014 के इलेक्शन में उसको जीत मिली। और दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि हाल के दिनों में जयराम रमेश ने अपने इंटरव्यू में ये भी कहा कि 200 सीटें लेकर Congress चुनाव नहीं लड़ेगी। यानी अगर कोई अलायंस बनता है विपक्षी पार्टियों का तो उसमें Congress पार्टी को 200 से ज़्यादा सीटें चाहिए। 200 सीटों तक अगर सीमित किया जाएगा Congress पार्टी को तो वो हरगिज अलायंस में नहीं जाएगी। मुझे लगता है कि ये बयान भी गैर ज़रूरी है और इसका समय नहीं है, वक्त के हिसाब से ये बयान नहीं दिया गया है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। पदयात्रा का मकसद अगर नफरत खत्म करना है, पदयात्रा का मतलब अगर भारत को जोड़ना है, तो सिर्फ Congress सेंट्रिक बयान, Congress की ऑर्गेनाइजेशनल जो ताकत है उसको इजाफा उसमें करने वाला बयान केवल नहीं दिया जाना चाहिए, बल्कि विपक्षी एकता, ऐसे तमाम लोग जो नफरत के खिलाफ हैं, जो भारत को जोड़ने के पक्ष में हैं, जो सेकुलर इंडिया, जो सेकुलर डेमोक्रेसी के पक्ष में हैं, उन सबको यूनाइट करने की बात होनी चाहिए। ये पर्सपेक्टिव कहीं ना कहीं पदयात्रा के जो नेतृत्वकारी लोग हैं उनसे कहीं ना कहीं मिस हो रहा है या कहीं ना कहीं मिसहैंडल कर रहे हैं वो इस पहलू को। ये एक बात उभर कर सामने आती है। जब आप कहते हैं कि इसका मकसद पॉलिटिकल केवल नहीं है, सांगठनिक केवल नहीं है, बल्कि भारत जोड़ने का है, तो वो चीज़ आपकी, आपके व्यवहार में भी झलकनी चाहिए, आपके सिर्फ आ, आपके लक्ष्य में नहीं, आप क्या कैसे बर्ताव कर रहे हैं, क्या आप कह रहे हैं, इससे भी निकलनी चाहिए। तो एक तो ये पहलू मुझे बहुत चकित करने वाला है कि ऐसी पार्ट बयान क्यों आ रहे हैं कि हमें इतनी सीट या इतनी सीट से कम या इतनी सीट से अधिक, ये ये बयान का मतलब नहीं है। वैसे भी Congress पार्टी ने अगर देखा जाए 2019 का इलेक्शन, मैं कोई इसके लिए ये ये आंकड़ा जो पेश कर रहा हूँ इसका कोई मतलब ये नहीं है कि हम कह रहे हैं कि आपको इतनी ही सीट मिलनी चाहिए, जितनी सीट आपस में तय हो जाए वो मिले अलायंस में, अगर अलायंस बनता है तो। लेकिन Congress का जहां तक 2019 का आंकड़ा है वो है एक सीटों पर उसने सेकंड किया था और तीसरे या चौथे स्थान पर जो थी वो और और जो बात की सीटें हैं 100 समथिंग वो थी, लेकिन एक सौ छियानवे सीटें ही उसको वो, वो, वो उन पर वो सेकंड आई थी। तो ये एक आंकड़ा है जो बहुत महत्वपूर्ण है। और बिल्कुल आखिर में दोस्तों मैं बताऊं कि अगर देश के प्रमुख कुछ राज्यों का हम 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 आंकड़ा लें चुनावी कॉन्टेक्स्ट में, तो जिन राज्यों में Congress प्रमुख शक्ति है भारतीय जनता पार्टी के विरुद्ध, वो कौन-कौन से राज्य हैं दोस्तों? वो हैं छत्तीसगढ़ जहां वो सत्ता में है, कर्नाटक जहां वो मुख्य विपक्षी दल है, केरल जहां वो मुख्य विपक्षी दल है, मध्य प्रदेश जहां वो सत्ता में थी लेकिन मुख्य विपक्षी दल अब है, राजस्थान जहां वो सत्तारूढ़ दल है, असम जहां वो मुख्य विपक्षी दल है। तो ये जो स्टेट्स हैं, एक दो तीन चार पाँच छः राज्य जहां पर आ, वो एक बड़ी शक्ति है अपने बल पर। लेकिन असम में सीटें कितनी हैं? चौदह, छत्तीसगढ़ ग्यारह, कर्नाटक अट्ठाईस, केरल बीस, मध्य प्रदेश उनतीस, राजस्थान पच्चीस। टोटल सीटें एक सौ सत्ताईस हैं जो अपने बेस पर, अपने आधार पर Congress चुनाव लड़ सकती है। जिन राज्यों में मजबूत थी कभी Congress, लेकिन जहां अब गोल है, उसकी बुरी हालत है, वो सीटें हैं आंध्र प्रदेश 25 सीट वहां पर केवल है सीटें टोटल लोकसभा की, गुजरात 26 सीटें हैं, तेलंगाना 17 सीटें हैं, यूपी 80 सीटें हैं, बंगाल बयासी बयालीस सीटें हैं। यहां पर Congress की स्थिति बहुत कमजोर है। तो 190 सीटों वाले I mean छह राज्यों में, चाहे पांच राज्यों में Congress लगभग गोल है, बहुत बुरी स्थिति उसकी है। वहां कुछ सीटें उसको जरूर मिलेंगी, कितनी मिलेंगी ये कहा नहीं जा सकता। और जिन राज्यों में अलायंस है, चार राज्य ऐसे हैं जहां पर Congress महत्वपूर्ण घटक है अलायंस में, और यहां सीटें टोटल हैं चार राज्यों में 141। ये राज्य हैं बिहार, झारखंड, महाराष्ट्र, तमिलनाडु। और ये जो राज्य हैं इसमें बिहार में 40 सीटें हैं, झारखंड में 14 सीटें हैं, महाराष्ट्र में 48 सीटें हैं, तमिलनाडु में उनतालीस सीटें हैं। तो दोस्तों इन राज्यों में भी Congress जो है वो उसकी स्थिति बहुत कमजोर है। अब I mean Bihar में तीसरे नंबर पर है अलायंस में, इसके अलावा झारखंड में भी वो दूसरे नंबर पर अलायंस में है, महाराष्ट्र में भी वो नीचे ही है, तमिलनाडु में तो बहुत बुरी स्थिति है। अगर डीएमके के साथ उसकी बन जाती है, जिसकी पूरी संभावना है, तो उसको कुछ ही सीटों से आ, उसको उसको अपनी अब संतोष करना पड़ेगा। तो दोस्तों ऐसी स्थिति में Rahul Gandhi की पदयात्रा का अगर मकसद सिर्फ Rahul Gandhi की इमेज बिल्ड करना, उनको एक ताकतवर नेता के रूप में पेश करना, है तो निश्चित रूप से उसमें Congress पार्टी को एक कामयाबी मिली है, इसमें कोई दो राय नहीं है। Rahul Gandhi ने प्रेस को जैसे फेस किया, कई जगह प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करी, पत्रकारों के सवालों का जवाब दिया। देश के टॉप के सत्ताधारी नेता जो आजकल के हैं वो भी इस तरह से प्रेस को नहीं फेस करते। तो ये एक पॉजिटिव पहलू उनका है जो उभर कर आया है। जिस तरह वो जनता से मिले, लोगों के बीच संवाद किया, वो बहुत महत्वपूर्ण है। लेकिन अगर इस पदयात्रा का मकसद यह भी है कि नफरत को तोड़ो, भारत को जोड़ो, इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि राष्ट्रीय स्तर पर एक वैकल्पिक शक्ति के रूप में उभरना 2024 में, और वो तभी संभव है जब मजबूत विपक्षी एकता हो। विपक्षी एकता के लिए इस पदयात्रा से जो बयान नेताओं के उभर कर आ रहे हैं दोस्तों, वो निस्संदेह निराशाजनक हैं, मायूसी भरे हैं और वो पॉजिटिव नहीं है, उनका अप्रोच निगेटिव है। मुझे लगता है Congress को पॉलिटिकल एरोगेंस की जो पुरानी उसकी एक विरासत है, परंपरा है, उससे उसे उसको छोड़ना चाहिए। आज ज़रूरत इस बात की है कि सबको गले लगाइए। आप पदयात्रा में सबको गले लगा कर आ रहे हैं, आप विपक्षी दलों के साथ भी वैसा ही व्यवहार कीजिए। एक एकता के बगैर मैं नहीं समझता हूं कि अकेले Congress पार्टी BJP की बड़ी ताकत के सामने इस चुनाव में, अगले चुनाव में कोई बड़ा मुकाबला, बड़ा कड़ा कड़ी चुनौती उसको दे सकेगी। इसलिए विपक्षी एकता आज की दरकार है, जिसे Congress पार्टी हल्के में ले रही है। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।